तो question number 18, find the number of the non zero integer solution of the equation mod 1 minus i whole power x to the power x। तो इसमें फाइंड आउट क्या करना है, x फाइंड आउट करना है। ये जो क्लास 11 का NCERT chapter 5 complex number का miscellaneous में एटीन्थ क्वेश्चन है। तो लास्ट वीडियो मैंने काफ़ी क्वेश्चन करा दिए थे, काफ़ी चीज़ें हो गई थी miscellaneous में, बस एक दो क्वेश्चन बचे हैं। जिन बच्चों ने अभी तक इसको देखे नहीं है तो इस पर सारे के सारे सोल्यूशन चैनल पर अवेलेबल हैं, आप जाके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है, कैसे find out the value of the x from complex number. तो Complex number यहाँ पे दे रखा है one minus i whole power x is equal to two x. ये जो मॉड है ये कोई ब्रैकेट नहीं है, मॉड है यानी मॉडुलस है। तो किसी Complex number का मॉडुलस निकालने के लिए हम जानते हैं अगर कोई x plus i y general form में कोई Complex number होता है, अगर मुझे उसका मॉडुलस निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है रूट में x square plus y square. X होता है रियल पार्ट का कोफिशिएंट, मतलब कोई रियल पार्ट ही होता है, कोफिशिएंट कोई बात ही नहीं है। वाई जो होता है आई का कोफिशिएंट। तो यानी कि अगर मैं x प्लस वाई वाई से इसको कंपेयर करूंगा वन माइनस आई को, तो x मुझे मिल जाएगा वन और y मिल जाएगा माइनस वन। तो ये मॉडुलस लगा हुआ है, तो सीधे से हम लोग क्या करते हैं, पहले इसका मॉडुलस निकाल लेते हैं। तो मॉडुलस जब निकालेंगे तो उसमें मैं लगाऊंगा स्क्वायर रूट और पहले लिखूंगा एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर, और बाहर ऑलरेडी यहाँ पे चल रहा है एक्स। याद रखिएगा अब ये मॉड नहीं है, अब ये ब्रैकेट हो गया है क्योंकि मैंने यहाँ पे इसका मॉडुलस फाइंड कर लिया है। अब हम लोग जानते हैं दोनों जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, रूट टू। तो ये चीज़ तो इतनी तो आ गई है। इसके बाद हम लोग ये तो जानते ही हैं कि जो स्क्वायर रूट होता है ये एक पावर होती है, इस पावर की वैल्यू होती है वन अपॉइंट टू। तो इसलिए अगर ब्रैकेट में ओपन करूंगा तो ये हो जाएगा एक्स अपॉइंट टू। तो याद रखिएगा रूट टू जो होता है to the power one upon two से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो अब हमारे पास चीज़ें आ चुकी हैं, बेस दोनों बराबर हैं तो कंपेयर कर लेते हैं। तो कंपेयर करेंगे, जब बेस बेस बराबर हैं तो इसका मतलब ये है कि पावर भी आपस में बराबर होंगी। तो ये चीज़ आ गई है। अब मुझे फाइंड आउट करनी है x की वैल्यू, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर ली। टू एक्स आ चुका है, two x minus x is equal to zero value आ चुकी है, तो x कितना आ चुका है, जीरो। तो यानी कि x जब जीरो होगा तो ये दोनों चीज़ें आपस में बराबर हो जाएंगी। तो सिंपल मेथड से क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। अच्छा क्वेश्चन है। अब स्टार्ट करता हूँ नेक्स्ट इस क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन मैंने यहाँ नोट कर लिया है। इसमें गिवन है a plus i b, c plus i d, e plus I f, g plus I h is equal to a plus i b. ये तो क्लियर है कि यहाँ पूरे क्वेश्चन में जितने भी टर्म्स आपको दिख रहे हैं ये सारे के सारे क्या हैं, Complex number हैं। और मुझे जो आंसर लेके आना है विदाउट Complex number में फॉर्म में लेके आना है, लेकिन आंसर की क्या फॉर्म है, स्क्वायर आना चाहिए। तो स्क्वायर आता कब है, एक छोटी सी बस ट्रिक है वो आपको याद रखनी है और पूरा क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहली बात आती है कि एक z सपोज करिए x प्लस आई वाई होता ही है Complex number. अगर मैं इसका कौन निकालूं कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट में इस बार से रिप्रेजेंट करते हैं और उसमें करते क्या है, एक्स और वाई के बीच का साइन चेंज कर देते हैं, ये उसका कॉन्जुगेट फाइंड हो चुका है। अगर इन दोनों की आपस में मल्टीप्लाई कर दें, क्या करते हैं, multiply z into z bar, तो कितना हो जाएगा एक्स प्लस आई वाई और एक्स माइनस आई वाई। तो रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा x square minus i y square. तो z into z bar is equal to हो गया x plus y square. I में हटा दिया है, क्यों हटा दिया, क्योंकि हम लोग जानते हैं I square is always is equal to minus का वन होता है, इसलिए मैंने वहाँ पे प्लस वन यानी कि निगेटिव निगेटिव प्लस हो गया। तो z into z bar is equal to x square plus y square. अगर आप ये वैल्यू सोचेंगे बारे में तो हम लोग जानते हैं मॉडुलस जो होता है किसी भी Complex number का स्क्वायर रूट में x square plus y square होता है। तो अगर आप दोनों साइड स्क्वायर कर दें तो वैल्यू आपको कुछ इस तरह से मिलके आएगी कि x square plus y square is equal to modulus का स्क्वायर। तो ये तो चीज़ सेम है, जब ये सेम है तो इसका मतलब ये है कि ये हमारे पास जो वैल्यू आ गई है वो कितनी है, मॉड जेड का स्क्वायर होगा। तो अब मुझे करना क्या है, बहुत सिंपल मेथड से लगाना है। मेन यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है कि आपको उसको लेके आना है, स्क्वायर लेके आना है। और स्क्वायर कैसे आएगा, जब मैं इसकी कॉन्जुगेट की एक नंबर की कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करूँगा तो हमारे पास खुद स्क्वायर बन के आ जाएगा। तो पूरे सवाल में कॉन्जुगेट में कन्वर्ट कर देना है, मल्टीप्लाई कर देनी है और आंसर आ जाएगा। तो स्टार्ट कर दें। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन दे रखा है वो इस तरह का कुछ क्वेश्चन हमारे पास, बहुत सिंपल मेथड से देखिएगा आंसर। देखने में इतना डेंजर है लेकिन डेंजर लगाने में नहीं है। अभी आंसर आ जाए, मुझे लेना है इसका कॉन्जुगेट। तो कॉन्जुगेट लेने के लिए हम लोग सभी पे कॉन्जुगेट का साइन लगा देते हैं, यानी कि बार लगा देते हैं। ये मैं कॉन्जुगेट टिक कर रहा हूँ, ये हमारी पहली कंडीशन हो गई, ये सेकंड कंडीशन यहाँ से आ जाएगी। तो कॉन्जुगेट जब मैं लूँगा यहाँ पे A minus I B, C minus I D, E minus I F, G minus I H, और ये हो गया ए माइनस आई बी। ये सेकंड कंडीशन। आपको करना है कि आप दोनों कंडीशंस को आपस में मल्टीप्लाई कर देना, आंसर आ जाएगा। तो फिर मल्टीप्लाई बाय वन एंड टू आपस में करनी है, सिंपल, बहुत ईजी है। तो आपस में करनी है तो मैं लाइन से कर देता हूँ ए प्लस आई बी, और जो पार्टनर जो है उसका पास पास लिख लीजिए, वो ज़्यादा सही रहेगा। जो पार्टनर जिसका होना चाहिए उसको पास पास लिख देना है आपको, ठीक है। और इक्वल टू में भी वैसे ही आ जाएगा ए प्लस आई बी और साथ में आ जाएगा ए माइनस आई बी, ठीक है। अब देखिए मल्टीप्लाई करनी है तो मल्टीप्लाई कर ले, तो मैं यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई करूँगा कितना आ जाएगा A square minus I B whole square bracket close, C square minus I D whole square. A plus B और ए माइनस बी यहाँ पे मैं आइडेंटिटी लगा रहा हूँ, E square minus I F whole square, फिर ऐसी G square plus minus I H whole square. इसके बाद ऐसी सेम यहाँ पे A square minus I B whole square. अब हम लोग जानते हैं कि I square is equal to minus one, क्या जानते हैं, I square is equal to minus one जानते हैं। तो यहाँ पे क्या सबका ही निगेटिव हो जाएगा, पॉजिटिव क्यों हो जाएगा, आई स्क्वायर सबके पास है। तो मैं यहाँ पे वैल्यू पुट कर रहा हूँ। अब देखिए सीधे सीधे आंसर है, कुछ भी नहीं करना था, सिंपल सी छोटी सी ट्रिक लगानी थी कि कॉन्जुगेट लेके आपस में क्या करनी है, मल्टीप्लाई करनी है, और बस हो गया प्रूफ, हो गया आंसर। इस तरह से मेथड से शॉर्ट ट्रिक थी इसकी इतनी लगाने के लिए। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपको क्लियर हो गया होगा। जिन बच्चों ने जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करिए ताकि न्यू से न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number twenty is most important question for the examination. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में नोट कर लिया है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में ज़रूर आता है क्वेश्चन। तो इसमें क्या है, one plus I upon one minus I whole power m है इज इक्वल टू वन है। करना है क्या, then the find the least positive integral value of m. तो ये पावर जो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आखिर यहाँ पे एम कितना लिया जाए ताकि इस पूरे की पूरे फंक्शन की वैल्यू कितनी आ जाए, वन आ जाए। वो भी कैसे दिखानी, सबसे छोटी वैल्यू बतानी, क्योंकि ऐसे तो बहुत सी वैल्यूज हो सकती हैं जिस पे जो है पॉजिटिव वन आ जाएगा, लेकिन मुझे सबसे छोटी वैल्यू बतानी है जिसके रखने से यहाँ पे वन आ जाए। तो हम लोग ठीक है स्टार्ट करते हैं, कैसे क्वेश्चन लगाएंगे देखते हैं। तो सबसे पहले आप जो है इसको नोट कर लीजिए, वन प्लस आई, नीचे क्या one minus I, power m is equal to one. तो अब इसको सबसे पहले रेशनलाइज कर लेते हैं। तो रेशनलाइज करने के लिए मैं लेता हूँ यहाँ पे इसके डिनोमिनेटर का कॉन्जुगेट, यानी कि यहाँ वन माइनस आई है तो हम लोग वन प्लस आई से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे। इसको पहले रेशनलाइज कर लेंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि आखिर कैसे आंसर लाएं। तो यहाँ पे तो ए स्क्वायर में बी स्क्वायर कंडीशन अपॉन में तो हमेशा बनती है, कॉन्जुगेट लेते हैं तो ए माइनस बी होता है, ए प्लस बी है, ऊपर स्क्वायर आ गया, कोई बात नहीं स्क्वायर खोल लेते हैं। क्या होता है, A square B square plus two A B, upon में क्या हो गया, आई स्क्वायर मिला, आई स्क्वायर जानते हैं कितना होता है माइनस वन, तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी प्लस की वन। बाहर एक एम चल रहा है जिसको फाइंड करना है वो भी लिख लीजिए। और फिर देखिए आई स्क्वायर आ गया, तो आई स्क्वायर जानते हैं कितना होता है माइनस वन, अब यहाँ पे निगेटिव वन पुट कर दीजिए। अपॉन में क्या चल रहा है, टू चल रहा है, वो भी पुट कर दीजिए। अब ये वन वन तो कट गया, अब बचा कितना हमारे पास, बचा है two I upon two whole power m is equal to one, two से टू भी कट गया। अब क्या चीज़ आ रही है, I to the power m is equal to one आ गया, यानी सिंपल सी वैल्यू आ गई I to the power m आ गई। मुझे करना क्या है, एक एम ऐसी वैल्यू डिसाइड करनी है जिससे आई की पावर पुट करें और वन आ जाए। तो देखते हैं, सबसे पहले आई क्या होता है, निगेटिव वन होता है। आई स्क्वायर क्या होता है, आई ये आपका रूट में होता है। आई स्क्वायर क्या होता है, निगेटिव वन होता है। आई क्यूब क्या होता है, निगेटिव आई होता है। आई पावर फोर कैसे निकालेंगे, I square into I square से निकालेंगे, और आई स्क्वायर क्या होता है, निगेटिव वन, निगेटिव वन यानी पॉजिटिव वन। तो ये क्लियर हो गया है कि अगर यहाँ पे मैंने पावर जो है फोर ली आई की, तो यहाँ पे अगर पावर मैंने कितनी ली, फोर ली, तो कितना आएगा, वन आएगा। तो बस सबसे छोटी पावर मिल गई मुझे। क्या लेनी थी, वो लेनी थी मुझे एम टू the power four लेना था, जिससे आंसर आ जाएगा पॉजिटिव वन। तो इस तरह से क्वेश्चन को लगाना था। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत आता है ये एग्जाम में, लिख लीजिए, याद कर लीजिए, सीख लीजिए, सीख तो गए आप, इंपॉर्टेंट तौर पे याद रखिएगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस तरह से लगाएंगे इसको तो एक चैप्टर हम लोग कंप्लीट हो रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोट करते रहिए, कॉपी बनाते रहिए। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये क्वेश्चन इस तरह से लगा है, देख लीजिए अच्छी तरह से।